Hello friends, welcome to all of you in my YouTube channel पढ़ाई विद पीके। दोस्तों, पंचायत चुनाव को लेकर आज एक बहुत बड़ी अपडेट लेके मैं आया हूं आप सभी के पास। तो झारखंड पंचायत चुनाव को लेकर जो सबसे बड़ी अपडेट यह है कि आलमगीर आलम ने बोला है कि अब पंचायत चुनाव को लेकर बहुत जल्द बैठक होने वाली है, जिसमें कि सभी जो विपक्ष भी हैं, जो जो सरकार के पक्ष में भी हैं, दोनों उस बैठक में शामिल होंगे और फिर निर्णय करेंगे पंचायत चुनाव किस प्रकार से किए जाएं। तो चलिए बढ़ते हैं आज इसी न्यूज़ पे। तो यह बैठक आलमगीर आलम ने बताया है कि क्या होगा इसमें, तो चलिए देखते हैं। तो पंचायत चुनाव पर जल्द दूर होगा संशय, जांच दुमका। झारखंड में पंचायत चुनाव पर जल्द संशय दूर हो जाएगा। इस मसले पर दो से तीन दिनों में मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक होगी। जी हाँ, मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में बहुत जल्द उच्च स्तरीय बैठक होने वाली है पंचायत चुनाव को लेकर, ये कहना है आलमगीर आलम का। राजद, कांग्रेस समेत और राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल रहेंगे। मतलब जितने भी राजनीतिक दल हैं सभी इसमें शामिल हैं। इसमें सारे पहलुओं पर विचार कर निर्णय लिया जाएगा, यह कहना है ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का। वे कांग्रेस विधायक दल के नेता भी हैं। दुमका के कांग्रेस भवन में मीडिया से उन्होंने कहा कि झारखंड सरकार ने पंचायत चुनाव कराने की राज्य निर्वाचन आयोग की अनुशंसा कर दी है। इसी बीच 22 जनवरी को केंद्र सरकार ने पत्र भेज दिया। मध्य प्रदेश में पंचायतों में पिछड़ा वर्ग के आरक्षण के मसले पर सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश आया है, इसलिए बैठक आवश्यक हो गई है। मध्य प्रदेश, ओडिशा समेत और राज्यों में पंचायत चुनाव के लिए चल रही प्रक्रिया पर भी चिंतन मंथन कर रास्ता निकाला जाएगा। झारखंड में कुछ जिले अनुसूचित क्षेत्र में हैं तो कुछ गैर अनुसूचित क्षेत्र में पेशा कानून भी लागू है। चुनाव के मामले में सारी बातों पर विचार किया जाएगा। चुनाव नहीं होने पर केंद्र से मिलने वाली जो राशि है, और यह राशि कितनी है, तो यह राशि 2000 करोड़ प्रति वर्ष है, तो यह राशि नहीं मिल पाएगी। तो राशि पर रोक लगने की संभावना पर कहा कि ऐसी परिस्थिति पैदा नहीं होगी। यानी कि जो केंद्र सरकार ने जो टाइमलाइन दिया है कि चुनाव मई तक करा लेना है, तो शायद पंचायत चुनाव मई तक हो जाएगी, यह कहना है आलमगीर आलम का। क्योंकि इन्हें कहा है कि ऐसी परिस्थिति पैदा नहीं होगी कि केंद्र की ओर से मिलने वाली जो राशि है वह रोक दी जाए। तो दो से तीन दिनों में होगी उच्च स्तरीय बैठक, मुख्यमंत्री करेंगे इसकी अध्यक्षता और अन्य राज्यों की प्रक्रिया को देखकर रास्ता निकाला जाएगा कि किस प्रकार से चुनाव हो। ओबीसी आरक्षण का जो ट्रिपल टेस्ट बोला गया है सुप्रीम कोर्ट की ओर से, उसका किस तरह से पालन किया जाएगा, तो यह आगे के न्यूज़ में हम आपको बताएंगे। तो इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इसे अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार झारखंड।